अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। आज मैं लेक्चर नंबर 16 ओवरऑल सब्जेक्ट्स का और इस यूनिट नंबर 5 का पहला लेक्चर दे रहा हूँ। इस यूनिट का टाइटल है square root of positive number. उम्मीद करता हूँ कि आप लोग स्क्वायर रूट को जानते होंगे कि ये क्या है और इसके जो बेसिक कॉन्सेप्ट्स है, इन पर क्वेश्चन की सलूशन है, आप लोग वो जानते होंगे। अगर आप लोग जानते हैं तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर नहीं भी जानते हैं तो आज हम यहाँ पर इसकी बेसिक डिफिनीशंस को डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले हम परफेक्ट स्क्वायर की डिफिनीशन को देखते हैं कि परफेक्ट स्क्वायर क्या होता है। A number is called a perfect square if it is the square of a whole number. यानी हर वो नंबर जो एक होल नंबर का के स्क्वायर से हासिल हो जाए उसको हम कहते हैं कि परफेक्ट स्क्वायर। फॉर एग्जांपल एक होल नंबर है टू और इस पर अगर हम स्क्वायर ले लें तो वो हमें फोर देता है। तो अब ये जो फोर है इसको हम कहते हैं कि ये एक परफेक्ट स्क्वायर है। इसी तरह से थ्री थ्री पे हम अगर स्क्वायर ले लें तो ये हमें देता है थ्री थ्री ज़र नाइन। तो अब ये जो नाइन है इसको हम कहते हैं कि ये परफेक्ट स्क्वायर है। इसी तरह से जब आगे जाएंगे तो फोर के लिए हमारे पास फिर सिक्सटीन आ जाएगा, फिर उसके बाद आ जाएगा ट्वेंटी फाइव, इसके बाद आ जाएगा थर्टी सिक्स और इसी तरह से आगे बढ़ते जाएं बढ़ते जाएं तो जो नंबर्स पर होल नंबर्स के स्क्वायर से हासिल हो जाएंगे उन सब नंबर्स को हम कहेंगे कि ये परफेक्ट स्क्वायर हैं। तो अब हमको ये पता कैसे चल जाएगा कि कौन सा नंबर परफेक्ट स्क्वायर है और कौन सा नंबर नहीं है। तो इसके लिए हम यहाँ पर एक प्रॉपर डिफिनीशन को देखते हैं, यानी एक प्रॉपर मेथड को देखते हैं जिसकी मदद से हमको ये मालूम हो जाएगा कि कौन सा नंबर परफेक्ट स्क्वायर है और कौन सा नहीं है। सबसे पहले यहाँ पर जो नंबर्स लिखे गए हैं ये इवन नंबर से ऊपर के वन फोर फाइव सिक्स नाइन और ज़ीरो ज़ीरो। तो हर परफेक्ट नंबर इन फाइव नंबर्स पर बल्कि सिक्स नंबर्स पर ख़त्म हो जाएगा। यानी इनका जो एंडिंग पॉइंट्स है वो ये होगा, या तो वन होगा या फोर या फाइव या सिक्स या ए नाइन या फिर ज़ीरो ज़ीरो। यानी डबल ज़ीरो का यहाँ पर जो बेसिकली मतलब है वो ये है कि जो अगर हर वो नंबर जो परफेक्ट स्क्वायर होगा वो फिर डबल ज़ीरो यानी मतलब इवन नंबर ऑफ ज़ीरो पर ख़त्म हो जाएगा। तो यहाँ पे ये जो एग्जाम्पल्स है इनकी मदद से आप लोग इंशाल्लाह सही तरह से समझ पाएंगे। यहाँ पे जो पहला एग्जाम्पल है ए का वो है 540 यानी 540 लिखा हुआ है और हमने ये बताना है कि ये परफेक्ट स्क्वायर है कि नहीं है। तो ये कोई मुश्किल बात नहीं है। यहाँ पर मैंने पहले बताया कि परफेक्ट स्क्वायर के जो लास्ट में ज़ीरोज़ की तादाद होंगे वो हमेशा इवन होंगी। अगर इवन नंबर नहीं यानी जुफ्त अगर ज़ीरो या दो होंगे या चार होंगे या छः होंगे इस तरह से होंगी तो फिर वो परफेक्ट स्क्वायर हो सकता है, नहीं भी हो सकता है। लेकिन अगर इवन नंबर ऑफ ज़ीरो नहीं है तो वो तो बिल्कुल परफेक्ट स्क्वायर हो ही नहीं सकता। यानी यहाँ पर ये जो 540 लिखा हुआ है तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि इसके जो आखिरी पॉइंट्स है, एंडिंग पॉइंट्स, वो ज़ीरो है, यानी मतलब इवन नंबर ऑफ ज़ीरो नहीं है। तो यहाँ पर ये बिल्कुल भी एक परफेक्ट स्क्वायर नहीं हो सकता, ये हमको यहाँ से गारंटी मिलती है। बी बी में जो हमको गिवन है वो है सात सौ चौरासी। अब ये जो सेवन हंड्रेड एटी फोर है इसके लिए अगर हम वो कंडीशन देख लें कि एंडिंग नंबर्स वाला, तो वो था one four five six nine zero zero. अब यहाँ पर फोर मौजूद है, इसका जो एंडिंग पॉइंट्स है यानी जो सेवन हंड्रेड एटी फोर है इसका ये जो एंडिंग डिजिट्स हैं, नंबर्स है, वो फोर है। तो अब यहाँ से एक बात कंफर्म हो गई है कि ये हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि ये हो जाए। अगर इन नंबर्स के अलावा यानी one four five six nine और इवन नंबर ऑफ ज़ीरो के अलावा कोई नंबर आ जाए इन पर किसी नंबर के, तो वहाँ से ये गारंटी मिलती है कि ये परफेक्ट स्क्वायर नहीं है। लेकिन अगर ये नंबर आ जाए तो यहाँ से हमको कोई गारंटी नहीं मिलती है कि ये परफेक्ट स्क्वायर है कि नहीं है। तो आइए देखते हैं इसको कि ये है कि नहीं है। अब यहाँ पे हमें शक है कि ये हो भी सकता है और नहीं भी। तो इसके लिए आप लोग फैक्टराइजेशन करेंगे। फैक्टराइजेशन का मेथड आप लोगों को पहले से पता है कि उसमें हम क्या करते रहते हैं। अब ये टू पे डिवाइड हो सकता है तो पहले टू पे कर लें, और जब टू पे कर लेंगे तो यह पे थ्री नाइन और टू, ये मेथड आप लोगों को पता है कि ये कैसे हो सकता है। ये फिर से टू पर हो सकता है तो फिर आ जाएगा वन नाइन और सिक्स और फिर से ये टू पर हो सकता है तो फिर आ जाएगा 98 और इसी तरह से फिर से हो सकता है टू पर, यस आ जाएगा 49 और अब हो सकता है आखिर में सेवन पर। तो ये हो गया हमारा फैक्टराइजेशन। अब जो हमारा काम है वो यहाँ पे ये करना है कि ये परफेक्ट स्क्वायर है कि नहीं है। तो इसके लिए आप लोग ये कर लें कि ये जो आ गया टू मल्टीप्लाई करें टू से, यानी जितने भी आ गए हैं फैक्टर फोर ये है और एक सेवन ये है। तो अब यहाँ पर और एक और सेवन भी है, सेवन मल्टीप्लाई बाय सेवन है। अब इससे हमारे पास जो असल में आ जाएगा वो ये आ जाएगा कि टू फोर टाइम्स है। तो मतलब यहाँ ये टू देखो एक टू का जोड़ा ये है और दूसरा ये है और एक सेवन का जोड़ा ये है। तो इस पर हम स्क्वायर लगा सकते हैं, इस पर भी टू स्क्वायर यानी टू स्क्वायर टू स्क्वायर और सेवन स्क्वायर। तो इससे बेहतर ये होगा कि हम ये लेके two multiply by two multiply by seven और इस पे पावर में हम लिख दें टू। तो अब यहाँ से फिर हमारे पास जो आ जाएगा यहाँ नीचे जो है ये इक्वल टू का साइन है, टू टू ज़ार फोर और फोर सेवन ज़ार आ जाता है ट्वेंटी एट, यानी अब यहाँ पे आ जाएगा ट्वेंटी एट पावर ऑफ टू। तो अब यहाँ से ये ट्वेंटी एट जो है वो एक होल नंबर है और इसका जब हम स्क्वायर लेते हैं तो ये हमें देता है सेवन हंड्रेड एटी फोर। तो इसका मतलब है कि ये जो 784 है ये एक परफेक्ट स्क्वायर है। ये हमें अब ये गारंटी मिल गई है कि ये एक परफेक्ट स्क्वायर है। अब जो नेक्स्ट एग्जांपल है वहाँ पे हमको देखना पड़ेगा कि वो है कि नहीं है। तो वो है 364। अब ये भी फोर पर एंड हो रहा है तो मतलब ये भी परफेक्ट स्क्वायर हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। तो अब इसके लिए आप लोग फिर से वही फैक्टराइजेशन कर लेंगे और पता चल जाएगा कि ये है कि नहीं है। तो ये पहले टू पर डिवाइड हो रहा है तो यहाँ से आ जाएगा वन एट टू और फिर ये टू पर डिवाइड हो जाता है और फिर आ जाता है नाइन वन और फिर से ये हो सकता है सेवन पर और यहाँ से आ जाएगा थर्टीन।
यस सही। तो अब आप लोग इसको लिखेंगे कि two multiply two multiply by seven multiply by thirteen. अब यहाँ पर टू स्क्वायर है, यहाँ पर ये तो ठीक है, लेकिन अब यहाँ पर सेवन और थर्टीन इस पर स्क्वायर नहीं आ सकता है, तो मसला यहाँ पर है। तो इस वजह से हम इसको एज अ परफेक्ट स्क्वायर नहीं लिख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे कोई अगर सेवन मल्टीप्लाई बाय सेवन और थर्टीन मल्टीप्लाई बाय थर्टीन होता तो फिर तो हो सकता था, लेकिन यहाँ पे वैसा नहीं बल्कि सिंगल सिंगल है, तो इनको हम एज अ परफेक्ट स्क्वायर नहीं लिख सकते हैं। तो यहाँ से हम डायरेक्ट कहेंगे कि जो गिवन नंबर है 364 वो एक परफेक्ट स्क्वायर नहीं है। तो आ, बिल्कुल आसान सी बातें हैं, सिर्फ उन नंबर्स को याद रखना है। जो डी में गिवन है वो है वन फाइव सिक्स टू एट। इसका बताना है कि ये परफेक्ट स्क्वायर है कि नहीं है। तो ये तो बिल्कुल भी कोई मुश्किल बात नहीं है। ये जो नंबर है one five eight six two eight, ये तो है ही नहीं परफेक्ट स्क्वायर, क्योंकि यहाँ पे जो पहले गिवन नंबर्स है ये वाले, तो यहाँ पर one four five six nine और इवन नंबर ऑफ ज़ीरो होगा एंड में, तो यहाँ पे तो इनमें से कोई भी नंबर नहीं है, एट है, तो यहाँ से तो हम डायरेक्ट कह सकते हैं कि ये एक परफेक्ट स्क्वायर नहीं है। तो इसी तरह से आप किसी भी नंबर्स का नंबर चाहे जितना बड़ा हो जितना छोटा हो, आप लोग ये बता सकेंगे कि ये परफेक्ट स्क्वायर है कि नहीं है। तो उम्मीद करता हूँ कि आज की वीडियो आप लोगों की समझ में आई हो, हुई होगी, और अगर किसी बात की समझ नहीं आई है, कोई शक है, कोई शुबा है कि कहीं पे भी, तो आप लोग मुझसे नीचे कमेंट्स बॉक्स में पूछ सकते हैं या ईमेल पर भी पूछ सकते हैं या फिर WhatsApp number भी पर भी पूछ सकते हैं। तो इसी के साथ मुझे इजाज़त दीजिए, इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में जल्द मुलाकात हो जाएगी। अल्लाह हाफिज़।